समांतर किरणें जो मुख्य अक्ष से दूर होती हैं और अपरिवर्तित होने के बाद जो नाभि बिंदु पर नहीं मिलती हैं, उन्हें सीमांत किरण कहा जाता है। समांतर अपातित किरणों की अपेक्षा इन किरणों का मुख्य अक्ष के पास अभिसरण होता है। इसे हम गोलाकार विपथन कहते हैं, जिसके परिणाम स्वरूप अस्पष्ट प्रतिबिंब तैयार होता है। आपातित किरणें अगर अलग-अलग रंगों की हैं तो ये किरणें लेंस द्वारा अलग प्रकार से अपवर्तित की जाती हैं, जिसके परिणाम स्वरूप हर किरण का नाभ्यांतर भिन्न होता है। सफेद प्रकाश सारे रंगों का मिश्रण होता है। उत्तल लेंस से जब आपातित किरण गुजरती है तब जो प्रतिबिंब तैयार होती है वह स्पष्ट नहीं होती है। इस प्रकार जब लेंस सारे रंगों को एक बिंदु पर केंद्रित नहीं कर पाती है, उसे रंग का विपथन कहा जाता है। गतिविधि। चलिए अब एक पोर्टेबल अर्थात छोटा सा ऑप्टिकल बेंच बनाते हैं। इसके लिए हमें वलयित अर्थात मुड़े हुए गत्तों की आवश्यकता होगी, जिन्हें हम काट कर एक दूसरे के साथ चिपकाएंगे। किसी मजबूत चिपकाने वाली गोंद की मदद से हम लेंस को कांच की शीट के एक्रेलिक के साथ चिपकाएंगे। अब हमने स्क्रीन अर्थात पर्दे को और लेंस को एक बड़े से रूलर पर रखा है जो आसानी से हिलाई जा सकती है। अब स्क्रीन को इस प्रकार रखें कि उन पर सूर्य की किरणें पड़ सकें। अब लेंस को स्क्रीन से उतनी दूरी पर रखें जिससे हमें सूर्य का स्पष्ट प्रतिबिंब मिल सके। इस दूरी को हम उत्तल लेंस का नाभ्यांतर कहेंगे। सूर्य का जो प्रतिबिंब हम स्क्रीन पर देख रहे हैं, हम उसे वास्तविक प्रतिबिंब कहते हैं। चलिए इसी प्रयोग को हम एक मोमबत्ती की मदद से करते हैं। हम देख सकते हैं कि यह प्रतिबिंब वास्तविक है और उल्टा भी है। हम प्रकाश के स्रोत और लेंस के बीच की दूरी को बदल सकते हैं। इससे निर्माण होने वाले प्रतिबिंब के आकार और प्रकार का ठीक से निरीक्षण करें। अगर यही प्रयोग हमने अवतल लेंस के साथ किया तो हमें स्क्रीन पर स्पष्ट प्रतिबिंब नहीं मिल पाएगा। हम अवतल लेंस में ही मोमबत्ती का प्रतिबिंब देख पाएंगे। यह प्रतिबिंब आकार में काफी छोटा और सीधा है। यह प्रतिबिंब हम स्क्रीन पर नहीं दिखा सकते हैं। इसी कारण अवतल लेंस द्वारा जिन प्रतिबिंबों का निर्माण होता है उन्हें वास्तविक या आभासी प्रतिबिंब कहते हैं। गतिविधि। अगर हमें बाजार में विभिन्न प्रकार की लेंस न मिल पाए तो हम उन्हें प्लास्टिक की मोटी शीट की मदद से या फिर पीवीसी शीट की मदद से भी बना सकते हैं। ये दो आयामों वाली लेंस हमें यह समझने में मदद करेगी कि विभिन्न प्रकार के लेंस किरणों के मार्ग को किस प्रकार प्रभावित करती है।
अब हमें दो वृत्त आकार गोल बनाने हैं और जहाँ पर ये दो वृत्त एक दूसरे को काटते हैं, वहाँ पर हम उत्तल लेंस रखेंगे। प्लास्टिक की एक मोटी सी पट्टी काट कर हम उसे पीवीसी के शीट के साथ चिपका देंगे। अपवर्तन के माध्यम के रूप में यहाँ पर हम कांच की जगह पानी का उपयोग करेंगे। यहाँ पर गड्ढे जैसा जो भाग बन गया है, उसे हम पानी से भर देंगे। किरण किस प्रकार अपवर्तित होती है, यह समझने के लिए हम लेजर किरणों का उपयोग करने वाले हैं। हम इस प्रकार से अलग अलग प्रकार और आकार के लेंसेज बना सकते हैं, जैसे उत्तल लेंस, अवतल लेंस, प्लानो उत्तल लेंस और प्लानो अवतल लेंस। जब हम उत्तल लेंस का इस्तेमाल करते हैं, तब किरण इस मार्ग से जाती है। जब हम अवतल लेंस का इस्तेमाल करते हैं, तब किरण इस मार्ग से जाती है। जब हम प्लानो उत्तल लेंस का इस्तेमाल करते हैं, तब किरण इस मार्ग से जाती है। और जब हम प्लानो अवतल लेंस का इस्तेमाल करते हैं, तब किरण इस मार्ग से जाती है। सारांश, इन प्रयोगों के द्वारा हम लेंसेज की विशेषताओं के बारे में जान पाए। हमने यह भी जाना कि इनके द्वारा किस प्रकार के प्रतिबिंब निर्माण होते हैं। आप भी थोड़ा परिवर्तन कर इस प्रकार की कृतियाँ कर सकते हैं।